तो फाइनली आ चुके हैं Varun Dhawan की Baby John के एक और एपिसोड में वापिस। तो फाइनली Baby John का ट्रेलर है वो आ चुका है। कैसा है ये ट्रेलर, क्या ये क्लिकेबल लग रहा है या फिर नहीं? देखो रिलीज डेट की बात करें, ब्लॉकबस्टर रिलीज डेट है भाई, क्रिसमस मिल रहा है, क्रिसमस न्यू ईयर हॉलीडेज मिल रहे हैं, साथ में कोई बड़ी फिल्म रिलीज नहीं हो रही है। आप लास्ट ईयर देखोगे डंकी, सलार, क्लैश, मारो मारी चल रही है शोज के उनके बीच में, बट यहाँ पे ऐसा सीन सिनेरियो कुछ भी नहीं है। तो Varun Dhawan के पास, इवन टीम के पास इवन गुड अपॉर्चुनिटी है कि भाई अच्छा सा बॉक्स ऑफिस में वो कलेक्शन वो निकाले। अभी आप देखो कि रिसेंटली टाइम एक्शन फिल्म में अच्छा बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन वो निकल रही है, बट क्या भाई Varun Dhawan as a action character क्या वो एक अच्छा सा बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन वो निकाल सकते हैं या फिर नहीं? भाई यही तो आगे बात है वो करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करें भाई ट्रेलर की। देखो ओवरऑल देखा जाए ट्रेलर अच्छा है, स्टार्टिंग से वो केमिस्ट्री दिखाई गई है, छोटी सी बच्ची साथ में Varun Dhawan एंड बच्ची भाई क्यूटनेस भाई ओवरलोडेड, एंड साथ में थोड़ा लव एंगल दिखाने की कोशिश है वो की गई है। एंड आफ्टर वन मिनट पंद्रह सेकेंड ट्रेलर भाई बाद में जब Jackie Shroff की एंट्री हो जाती है एकदम ट्रेलर मेरे भाई मोमेंटम पकड़ता है। एंड जिस तरह भाई सस्पेंस है, जिस तरह आफ्टर वो इमोशनल है, एंड Jackie Shroff करेक्टर भाई जिस तरह स्ट्रॉन्ग दिखाया गया भाई, वो विलन क्या है, किस तरह बैठता है, किस तरह भाई बात करता है, एकदम बब्बर शेर की तरह। एंड Jackie Shroff कहना होगा कि ये उनके करियर का फिल्म गेम चेंजर हो सकती है। देखो अगर उनकी परफॉर्मेंस अच्छी हुई तो आने वाले टाइम में, जिस तरह के आज के टाइम आप देखोगे संजय दत्त को अप्रोच किया जाता है एज अ विलन, इवन आप देखोगे बॉबी देओल कई सारी फिल्मों में वो काम कर रहे हैं, साउथ की फिल्में उनको मिल रही हैं आफ्टर एनिमल, तो मे बी आफ्टर ये फिल्म Jackie Shroff ये मतलब थोड़ा करियर चेंजेस आ सकते हैं, कई सारे उनको फिल्में वो मिल सकती है। मुझे भाई उनका करेक्टर एज अ क्लिकेबल लगा। इवन आप देखोगे ट्रांसफॉर्मेशन भाई एकदम यूनिक है। And now move to Varun Dhawan, भाई उनका तो आप पूछो ही मत, सीरियसली बता रहा हूँ आज तक मैंने इस तरह उनका करेक्टर कभी नहीं देखा। जितना हो सके भाई उन्होंने अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश है वो की है। एंड लार्जर देन लाइफ हमें यहाँ पे फाइट सीक्वेंस इवन एक्शन करते हुए वो दिखाई है वो दे रहा है, जिस तरह उनकी एंट्री है विद यूनिफॉर्म के साथ, इवन डायलॉग्स डिलीवरी जिस तरह वो कर रहे हैं। बट मुझे जो काफ़ी बढ़िया उनका सीन लगा है, वो छोटी सी बच्ची हाथ में मतलब कि वो वर्दी उतर चुकी है, बारिश पड़ रही है, वो स्लो मोशन, इतना ज़्यादा इमोशनल सीन, सीरियसली बता रहा हूँ ये सीन थिएटर में देखना एक अलग ही एक्सपीरियंस है वो मिलने वाला है। एंड सेकंड राजपाल यादव के वो डायलॉग इतने ज़्यादा इमोशनल भाई फाड़ देते हैं, वो लिटरली बता रहा हूँ फाड़ देते हैं। राजपाल यादव का एक एक वर्ड भाई आपको मतलब सीरियसली बता रहा हूँ, ये जो अभी ट्रेलर के अंदर कट किए है ये कहीं ना कहीं आपको भाई थिएटर तक ले जाने की कोशिश है वो करेगा। एंड लव एंगल अच्छा है, आपको इमोशनल देखने को मिल जाएगा, आपको इसमें फनी मतलब केमिस्ट्री देखने को मिल जाएगी बच्ची के बीच में, Varun Dhawan के बीच में। सेकंड आपको लव एंगल देखने को मिल जाएगा। थर्ड आपको भाई इसमें एक्शन सीक्वेंस देखने को मिल जाएंगे। तो कहीं ना कहीं फैमिली एक क्लिकेबल मेरे को ये फिल्म है वो लग रही है, तो या फैमिली थिएटर तक आ सकती है, तो या ये अच्छा परफॉर्म कर सकती है। बट एक जो गाइस थोड़ा नुकसान हो सकता है कि भाई ये एक रीमेक है। I think so साठ सत्तर प्रतिशत ऐसी ऑडियंस होगी शायद उन्होंने ये फिल्म देखी होगी, एज अ ओरिजिनल फिल्म की बात कर रहे हैं, तो मे बी ये एक रीमेक फैक्टर थोड़ा सा नुकसान है वो कर सकता है। एंड सेकंड सम how आपको लगेगा ओवरऑल ट्रेलर देखने के बाद कि यार ये तो कई सारे ऐसे एक्शन सीक्वेंसेस हैं कि आपने किसी अनदर फिल्म में देखे हैं, इवन Atlee की फिल्मों की बात करें तो ऐसा कुछ लग सकता है आपको। बट फिर भी गाइस मुझे ये क्लिकेबल लग रहा है, तो कहीं ना कहीं कोई सामने कोई बड़ी फिल्म भी नहीं है, तो डबल डिजिट के आसपास ये ईजिली ओपनिंग है वो ले सकती है। एंड ऊपर मतलब गाने की बात करें, अभी भी उनके गाने अच्छे ट्रेंड कर रहे हैं। इवन टाइटल ट्रैक की बात करें, कहीं ना कहीं एक अच्छा परफॉर्म है वो करता हुआ दिखाई वो दे रहा है। एंड लास्ट में भाई सल्लू भाई, सल्लू भाई और Varun Dhawan भाई एक साथ मज़ा ही आ जाएगा। Which means कि जो सलमान के फैंस है वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सपोर्ट करने की कोशिश है वो करेंगे। एंड नेक्स्ट सलमान की एक फिल्म भी है Atlee के साथ, तो या देखना भी दिलचस्प है वो रहने वाला है। एंड अब तक ये बात करें सलमान ने अभी रिसेंटली की बात करें, मतलब जिन मूवीज़ के अंदर कैमियोज की है, मतलब ये आप पठान इनको छोड़ो फिलहाल, तो उन्होंने अच्छा कलेक्शन है वो नहीं किया है। तो वो जो आ, सलमान के फैंस है वो भी यही चाहेंगे कि हम इस फिल्म को एक रिस्पेक्टेबल कलेक्शन की ओर ले जाने की कोशिश है वो करेंगे, जो कि भाई ट्रेलर अच्छा काम कर रहे हैं। आप प्रोडक्शन वैल्यू देखोगे, प्रेजेंटेशन देखोगे, भाई मुझे एकदम काफ़ी बढ़िया लगे हैं। मेरा कहने का मतलब ये है काफ़ी बढ़िया है। आप कलर ग्रेडिंग देखोगे, कलरफुल देखोगे, भाई काफ़ी बढ़िया है। जैसे कि मतलब जवान फिल्म आई थी रेड चिलीज, बिल्कुल हमें सेम नज़र है वो आ रहे हैं, सेम ही बोलूँगा मतलब अच्छे नज़र है वो आ रहे हैं। तो आपको ये ट्रेलर कैसा लगा है भाई मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी अभी के लिए।